इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी जुबिविल्डा 50M4 टैबलेट एसर दो दवाओं से मिलकर बना है जो टाइप 2 डाइबिटीज मिलिटिस वाले लोगों में उच्छ रक्त शरकरा के स्तर को नियंतरित करता है यह मध की दवाओं के साथ मिलकर निर्धारत किया जा सकता है स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम के साथ मधुमें की सभी दवाएं सबसे अच्छा काम करती है आपको दी जाने वाली के लिए आपको इसे नियमित रूप से हर दिन एक ही समय पर लेना चाहिए और जब तक आपका डॉक्टर इसकी सिफारिश न करे तब तक आपको इसे बंद नहीं करना चाहिए यह आपके रक्त शरकरा के स्तर को नियंत्रित कर रहा है और भविश्य में गंभीर जटलताओं को रोकने में मदद कर रहा है यह दवा लेते समय अपने चिकित सकद्वारा अनुशन सिताहार और व्यायाम कारिक्रम पर बने रहना महत्वपूर्ण है आपकी जीवन शैली मधुमे को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है इस दवा को लेने के सबसे आम दुषप्रभावों में दस्त, मतली, उल्टी, पेट खराब, सिर्दर्द और गले में खराश शामिल हैं यदि आप इंसुलिन या सलफनीलियूरिया जैसी आन्य मधुमे की दवाएं भी ले रहे हैं तो निम्रक्ट शरकरास्तर यानि की हाइपोगलाइसीमिया एक संभाव केडनी, लीवर या हिरदे रोग, अग्नियाशे की समस्या है या यदि आप बहुत अधिक शराब पीते हैं गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए कुछ अन्य दवाएं इसे प्रभावित क कर सकती हैं इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं यह सुनिश्चित करने के लिए ले रही हैं आपको शराब पीने से बचने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि यह रक्ठ शरकरा को कम करता है आपका डॉक्टर उपचार से पहले और उपचार के दौरान आपके गुर्दे के कार्या और रक्ठ शरकरा के स्तर की जांच करेगा विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद